Hello my dear friends, welcome to Anjay study point. दोस्तों, आज आज हम देश के उन तीन तीन करोड़ युवाओं की बात करते हैं जो हर साल रोज़गार हासिल करने के लिए ssc, railway और banking की प्रारंभिक परीक्षा देते हैं। सरकार ने इन तीनों विभागों के लिए अलग-अलग परीक्षाओं के सिस्टम को ख़त्म कर दिया है और उनकी जगह common ability eligibility test, common eligibility test कराने का फैसला किया है। ठीक है, तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। आज हम देश के उन तीन करोड़ युवाओं की बात करेंगे जो हर साल रोजगार हासिल करने के लिए ssc, railway, banking की परीक्षाएँ देते हैं। सरकार ने इन तीनों विभागों के लिए अलग-अलग परीक्षाओं के सिस्टम को ख़त्म कर दिया है और इनकी जगह कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट कराने का फैसला किया है। किसी भी व्यक्ति के जीवन में रोजगार बहुत महत्वपूर्ण होता है और भारत के करोड़ों युवा इसी सपने के साथ बड़े होते हैं कि वह एक न एक दिन सरकारी नौकरी कर पाएँगे। लेकिन आज के बाद से सरकारी नौकरी पाने का रास्ता पूरी तरह से बदल जाएगा और पहले से आसान भी हो जाएगा। इसलिए आज हम सबसे पहले सरकारी नौकरियों की ही बात करते हैं। पहले क्या है, अलग-अलग आवेदन पत्र नहीं होंगे। अब भारत के करोड़ों युवाओं को banking, railway और स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि ssc की मुख्य परीक्षाओं में बैठने के लिए अलग-अलग परीक्षाएँ नहीं देनी होगी। इससे पहले इन विभागों के लिए तीन चरण में परीक्षाएँ होती थी। सबसे पहले परीक्षा होती थी, इसके बाद मुख्य परीक्षा और आखिर में इंटरव्यू हो के जरिए किसी उम्मीदवार का चयन होता था। ठीक है, जो मतलब कि जो भी पहले परीक्षा होती थी, जैसे आपका banking का हो गया, railway का हो गया, स्टाफ सिलेक्शन कमीशन यानी कि ssc का हो गया, तो इसमें सबसे पहले क्या होता था दोस्तों, तीन चरणों में परीक्षा होती थी। सबसे पहले प्रारंभिक परीक्षा होती थी, उसके बाद मुख्य परीक्षा और आखिर में इंटरव्यू के जरिए क्या होता था, चयन होता था। उम्मीदवार का जो है चयन लास्ट में इंटरव्यू के द्वारा होता था। लेकिन नई व्यवस्था के तहत अब इन अलग-अलग सरकारी विभागों के लिए अलग-अलग परीक्षाएँ नहीं होंगी, बल्कि इन तीनों के लिए एक कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि CET का आयोजन होगा। सबसे पहले हर प्रारंभिक परीक्षा के लिए आवेदन पत्र और अलग अलग परीक्षा केंद्र होंगे, लेकिन अब ऐसा नहीं है, होते थे लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब एक ही परीक्षा एक ही केंद्र परीक्षा केंद्र और एक ही आवेदन पत्र से काम चल जाएगा। ठीक है, कहने का मतलब यह है जैसे ssc, railway वगैरह वगैरह में जो तीन टाइप के होते थे, पहले प्रारंभिक परीक्षा पास करो, फिर दूसरी परीक्षा, फिर इंटरव्यू, तो उसकी जगह अब ख़त्म हो गई है और अब केवल क्या है, आपको CET पास करना है। ठीक है, अब एक ही परीक्षा केंद्र होगा, एक ही आवेदन पत्र होगा, ठीक है, और एक ही परीक्षा होगी। केंद्र सरकार की कैबिनेट ने पहले के उलझे हुए सिस्टम को अब समाप्त किया है। कैबिनेट की बैठक में कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट कराने के लिए National Recruitment Agency यानी कि एनआरए के गठन को मंजूरी दी गई है। ठीक है, यानी कि कॉमन एलिजिबिलिटी जो टेस्ट है वो कराने के लिए किसको किया गया है, National Recruitment Agency को क्या किया गया है, गठित किया गया है। ठीक है, देश में फिलहाल बीस, बीस ऐसी एजेंसियां हैं जो अलग-अलग सरकारी नौकरी के लिए अलग-अलग परीक्षाएं आयोजित कराती है, लेकिन एन आर, एन आर ए के बाद गठन के बाद वर्ष 2021 को banking, railway और ssc की मुख्य परीक्षा में चयन के लिए एक ही परीक्षा पास होगी। बाकी विभागों की परीक्षाओं को जल्द ही कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट यानी कि CET के दायरे में लाने की तैयारी चल रही है। अब देखिए इसके फायदे देखिए, बारह, सबसे पहले बारह भाषाओं में प्रश्न पत्र। इससे फायदा ये होगा कि CET की परीक्षा पास करने के लिए उम्मीदवार ये फैसला कर सकता है कि उसे सबसे पहले banking की मुख्य परीक्षा देनी या फिर railway और ssc की मुख्य परीक्षा देनी है। CET में हासिल किए गए अंक यानी मार्क्स की जो वैधता है तीन साल की होगी, यानी अगर कोई युवा चाहे तो उन्हें नंबर के मार्क्स पर सबसे पहले railway, दूसरे साल banking और तीसरे साल ssc की परीक्षा दे सकती है। ये हम आपको सिर्फ उदाहरण के लिए समझा रहे हैं। तीन वर्षों के दौरान ये परीक्षाएं देने का क्रम कुछ भी हो सकता है और उम्मीदवार की इच्छा पर निर्भर करता है कि वह पहले कौन सी मुख्य परीक्षा देना चाहता है। ठीक है, कोई अगर CET पास कर लेता है तो किसी भी जो है जैसे कि railway हो गया, ssc हो गया, वो उस पर डिपेंड करता है कि वो पहले किसकी मुख्य परीक्षा देता है। ठीक है, और CET की वैल्यू हर जगह हो जाएगी, यानी कि railway में, ssc में भी। ठीक है, और उम्मीदवार की इच्छा पर निर्भर करता है कि सबसे पहले कौन सी मुख्य परीक्षा देना चाहता है। सरकार की कोशिश है कि आने वाले समय में सरकारी नौकरियों के लिए बाकी की प्रवेश परीक्षाएं भी कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट के माध्यम से कराई जाएगी। ठीक है, एक वर्ष में दो बार जो है CET का आयोजन हो सकता है। National Recruitment Agency अभी एक वर्ष में दो बार CET का आयोजन करेगी। ठीक है, हर साल जो है दो बार आपका CET का टेस्ट होगा। इस परीक्षा में ऑब्जेक्टिव सव-, सवालों वाले प्रश्न होंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप के सवाल होंगे दोस्तों। एक क्वेश्चन के पाँच या चार ऑप्शन होंगे, उसमें से एक सही करना है। इन परीक्षाओं में अभी तक केवल दो भाषाओं में ही प्रश्न पूछे जाते थे और ये भाषाएं आमतौर पर हिंदी और अंग्रेजी में हुआ करती थी, लेकिन छात्रों को बारह भाषाओं में प्रश्न पत्र हल कराने का विकल्प दिया गया है। भविष्य में इन परीक्षा का आयोजन भारत की सभी बाईस आधिकारिक भाषाओं में कराया जाएगा, यानी कि यानी उम्मीदवार जल्द ही क्षेत्रीय भाषा में भी ये परीक्षा दे पाएगा। तो इससे पहले क्या होता दोस्तों, हिंदी और अंग्रेजी में ही ये परीक्षाएँ संपन्न होती थी, लेकिन अब छात्रों को जो है बारह भाषाओं में प्रश्न पत्र सोल्व करने का विकल्प दिया जाता है। अगला है, उम्मीदवारों को सबसे बड़ा फैसला ये होगा कि तीन प्रारंभिक परीक्षाओं के लिए एक ही आवेदन करना होगा, एक ही शुल्क देना होगा और एक ही बार एग्जाम में बैठना होगा, ठीक है। यानी कि तीन सालों में आप सिर्फ एक बार CET पास करके कहीं भी मतलब कि किसी भी मुख्य परीक्षा में बैठ सकते हैं। अब देखिए इससे क्या होगा, आपका एक ही तो शुल्क होगा, शुल्क भी बचेगा और एक ही बार एग्जाम में बैठने का यानी कि पैसा और समय जो है आपका दोनों बच रहा है, ठीक है। अब हम कुछ सवाल जानते हैं, इससे रिलेटेड कुछ सवाल जानते हैं। पहला सवाल ये है कि आखिर CET यानी कि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है क्या? तो ये हमने जो है दरअसल ये केंद्र सरकार से जुड़ी नौकरियों के लिए ऑनलाइन होने वाली परीक्षा है, जिसे कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट नाम दिया गया है। दूसरा सवाल ये है कि ये दूसरा सवाल ये है कि ये परीक्षा दे कौन सकता है, ठीक है। ऑनलाइन होने वाली इस परीक्षा में ग्रेजुएशन, बारहवीं और टेंथ टेंथ की परीक्षा पास कर चुके छात्र हिस्सा ले सकते हैं, लेकिन क्योंकि ये परीक्षा अलग-अलग पदों के लिए आयोजित होगी, इसलिए पदों के हिसाब से ही अलग-अलग प्रश्न पत्र तैयार किए जाएंगे, ठीक है। जो कॉमन एलिजिबिलिटी को तीनों स्तर पे दे सकते हैं आप, टेंथ पास करके, ट्वेल्थ पास करके और ग्रेजुएशन करके, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, अलग-अलग पदों के हिसाब से प्रश्न जो प्रश्न पत्र है वो तैयार किए जाएंगे। तीसरा सवाल ये बनता है कि CET के माध्यम से किन विभागों में नौकरी मिल सकती है। फिलहाल तो आप देख सकते हैं कि ssc हो गया, banking हो गया और railway में ही कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट आयोजित होगा, लेकिन ध्यान रखें कि ये सिर्फ प्रारंभिक परीक्षा है। इसे पास करने के बाद आप इन सभी विभागों की मुख्य परीक्षा को भी पास करना होगा और इंटरव्यू भी क्लियर करना होगा, तभी आपकी नियुक्ति किसी पद पर हो पाएगी, ठीक है। मान कि केवल एक ही जो है कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट है, जो प्रारंभिक परीक्षा होती थी वो सबकी अलग-अलग ना होके कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट होगा और फिर उसके बाद मुख्य परीक्षा उसकी अपने हिसाब से होगी और इंटरव्यू क्लियर करना होगा। चौथा सवाल यह है कि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट का फ़ायदा है क्या? तो अलग-अलग भर्तियों के लिए एक ही परीक्षा से होने वाले उम्मीदवारों के पैसे बचेंगे। सबसे पहले अलग-अलग परीक्षाओं के लिए अलग-अलग फॉर्म्स, अलग-अलग एग्जाम फीस और अलग-अलग परीक्षा केंद्रों तक पहुंचने के लिए उम्मीदवारों को काफ़ी खर्च करना पड़ता था, लेकिन उम्मीदवारों के पैसे, समय और ऊर्जा तीनों की बचत होगी। सरकार को भी अलग-अलग परीक्षाएं आयोजित नहीं करानी पड़ेगी और इससे सरकार के खर्च में भी काफ़ी कमी आएगी।
कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट से हो, से उम्मीदवारों की भर्ती प्रक्रिया भी छोटी हो जाएगी, यानी कि मुख्य परीक्षा में बैठने के लिए नतीजों का लंबा इंतजार नहीं करना पड़ेगा। ये परीक्षा कई भाषाओं में होगी, जिससे देश के हर कोने में बैठे उम्मीदवार को चयन में बराबरी का मौका मिलेगा। अभी इस, इन विभागों में भर्ती के लिए 18 महीने से ज़्यादा का समय लगता है, लग जाता है, ठीक है। तो ये यानी कि जो भी ssc का ये इस railway वगैरह कभी कभी क्या होता है दोस्तों कि अट्ठारह अट्ठारह महीने आपको वेट करना पड़ता है, ठीक है, मुख्य परीक्षा में बैठने के लिए। तो जब आपने प्रारंभिक परीक्षा यानी कि CET पास कर लिया तो आपको जो भी वैकेंसी पहले आती है दोस्तों वहाँ की मुख्य परीक्षा दे सकते हो सीधा है, ठीक है। और अगर ssc की पहली मुख्य परीक्षा आती है तो आप उसको दे सकते हो, अगर आप railway की पहली जो है मुख्य परीक्षा आ रही है तो आप उसको दे सकते हो। यानी कि ये नहीं है कि आपने जैसे कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट तो ssc का ही वेट करना है, ठीक है, किसी का वेट करना नहीं है। railway का पहले आता तो railway की मुख्य परीक्षा में, और अगर banking का मुख्य परीक्षा पहले आती है तो उसकी जो है अप्लाई जो है मुख्य परीक्षा के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। इस परीक्षा में मिले स्कोर को अगले तीन साल तक इस्तेमाल किया जा सकता है। उम्र की अधिकतम सीमा तक पहुँचने से पहले उम्मीदवार इस परीक्षा को जितनी बार चाहे दे सकता है। इस स्कोर को केंद्र सरकार, राज्य सरकार, केंद्र शासित प्रदेशों और पब्लिक सेक्टर की कंपनियों के साथ भी शेयर किए जाने की योजना है, ठीक है। नेक्स्ट है, इससे महिला उम्मीदवारों को भी बहुत बड़ा फायदा होगा क्योंकि उन्हें परीक्षा केंद्रों तक जाने के लिए लंबी यात्रा नहीं करनी पड़ेगी। इससे परीक्षाओं में हिस्सा लेने वाले उम्मीदवारों की संख्या में भी पाँच प्रतिशत घट सकती है और ट्रेनों और बसों के जरिए परीक्षा केंद्रों तक जाने वाले छात्रों की परेशानी कम हो जाएगी। इससे जुड़ी आपने कई तस्वीरें देखी होगी अखबार वगैरह में। पांचवा सवाल ये है कि ये परीक्षा आयोजित होगी कहाँ, ठीक है। इसके लिए सरकार ने एक हज़ार परीक्षा केंद्र बनाए हैं, हर जिले में एक परीक्षा केंद्र होगा। इसके अलावा सरकार ने सरकार ने सरकार उन 117 जिलों का भी को भी चुना है जिनकी जिन्हें सरकार युवाओं को रोजगार देने के उद्देश्य से विकसित करना चाहती है। CET की परीक्षा इन जिलों के परीक्षा केंद्रों पर आयोजित होगी और ये पूरी तरह से कंप्यूटर कंप्यूटराइज्ड होगी, यानी कि कंप्यूटर के थ्रू होगी। अभी तक ये परीक्षाएँ सिर्फ बड़े जिलों में आयोजित होती थी, लेकिन अब देश के छोटे जिलों के युवा भी इनमें हिस्सा ले पाएंगे। और आखिरी जो सवाल बनता है दोस्तों वो बनता है कि इस परीक्षा का करिकुलम यानी कि पाठ्यक्रम क्या होगा। तो इस इसका जवाब है कि CET के लिए एक ही पाठ्यक्रम होगा, लेकिन अलग-अलग पदों के हिसाब से उम्मीदवारों से पूछे जाने वाले सवालों का स्तर भी अलग-अलग होगा। यानी कि टेंथ टेंथ पास करने के बाद CET देने वाले उम्मीदवार से ग्रेजुएशन कर चुके उम्मीदवार के मुकाबले आसान सवाल पूछे जाएंगे, ठीक है, ऑब्वियसली ये होना चाहिए। ssc banking और railway की प्रारंभिक परीक्षाओं में हर साल ढाई से ढाई से तीन करोड़ उम्मीदवार हिस्सा लेते हैं और इनसे देश की करोड़ों परिवारों का भविष्य।